Today we are going to start uh, an important and very interesting topic that is capacitance. Capacitance समझने से पहले हम लोग एक बहुत सिंपल सी बात समझते हैं। एक कंडक्टर लेते हैं, स्फेरिकल कंडक्टर है ना, मेटल का, और उसको चार्ज देते हैं। जब हम उसे चार्ज देते हैं तो क्या होता है, अगर एक मेटल कंडक्टर को आप चार्ज दोगे तो उसके चारों ओर एक इलेक्ट्रिक फील्ड स्टैब्लिश हो जाती है, राइट। तो अगर हमने इसको चार्ज दिया क्यू, तो इसके चारों ओर एक इलेक्ट्रिक फील्ड स्टैब्लिश हो गई और उस इलेक्ट्रिक फील्ड को हम कहते हैं एनर्जी फील्ड, क्योंकि उस फील्ड में इसके चारों ओर के स्पेस में एनर्जी स्टोर होती है। कहाँ से आती है वो एनर्जी? इलेक्ट्रिक फील्ड को हम एनर्जी फील्ड क्यों कहते हैं? क्योंकि हम इस चार्ज को इस कंडक्टर तक लाने के लिए काम करते हैं। हम कहते हैं कि हम इन्फिनिटी से इस चार्ज को इस कंडक्टर तक लेकर आए, जो काम हमने किया वो काम इसके चारों ओर एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो जाता है इन द इलेक्ट्रिक फील्ड। क्यों हम ऐसा कह रहे हैं कि इसके चारों ओर? क्योंकि कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट नहीं कर सकती, कंडक्टिंग मटेरियल के अंदर फील्ड एग्जिस्ट नहीं कर सकती, इसलिए इसके चारों ओर फील्ड होती है और उसमें वो एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो जाता है। तो अब मान लो क्यू चार्ज हमने दिया, तो इससे किसी पॉइंट पी पर हमको पता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड के क्यू अपॉन आर, इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी किसी पॉइंट पी पर इतनी हो जाएगी और उसी पॉइंट के साथ एसोसिएटेड एक स्केलर क्वांटिटी होती है जिसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, और वो हो जाता है कि ये आर स्क्वायर है बेटा, के क्यू अपॉन आर. अगर हम सरफेस पर कहें, सरफेस के ऊपर, तो सरफेस के ऊपर इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाती है K Q upon radius of the conductor और potential radius square of the conductor, और पोटेंशियल हो जाता है K Q upon capital R radius of the conductor. तो इलेक्ट्रिक फील्ड और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एस्टैब्लिश हो गया। और ये फॉर्मूला ध्यान से देखो, ये क्या बताता है कि जैसे जैसे हम चार्ज इस पर लाते जाएंगे इसकी सरफेस का पोटेंशियल बढ़ता जाएगा, इसके चारों ओर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो बढ़ती जाएगी, मतलब इसके चारों ओर एनर्जी बढ़ती जाएगी जो स्पेस में स्टोर हो रही है, क्योंकि हम जितना ज़्यादा चार्ज लेकर आएंगे इस कंडक्टर पर रखने के लिए उतना ज़्यादा काम करेंगे, तो वो सारा काम इसके स्पेस में इलेक्ट्रिक फील्ड एनर्जी के रूप में स्टैब्लिश होता जाएगा, स्टोर होता जाएगा। तो ये तीनों पॉइंट हम फटाफट नोट कर लेंगे क्योंकि ये हमारी पूरी डिस्कशन के कंक्लूजन्स हैं, और उसके बाद हम फाइनली क्या कंक्लूड कर रहे हैं इस पूरे डिस्कशन से।
That when an object is charged, two things happen. One, its potential increases, and second, it stores energy in its electric field in the space around the conductor. तो जब हमने किसी कंडक्टर को चार्ज दिया तो दो काम हुए, एक उसका इलेक्ट्रिक पोटेंशियल बढ़ा और दूसरा उसके चारों ओर की इलेक्ट्रिक फील्ड में एनर्जी स्टोर हो गई। तो हमको ये ध्यान आया कि अच्छा, इसका मतलब क्या हुआ कि a charged conductor stores energy, है ना? But this energy is scattered in the space. हम कहते हैं कि electric field of a conductor is extended till infinity. एक लिमिट के बाद इसकी जो फील्ड की इंटेंसिटी है वो नेग्लिजिबल हो जाती है, लेकिन फिर भी कोई लाइन ऐसी ड्रॉ नहीं की जा सकती कि हम कहें कि फील्ड बस यहीं तक है। तो जो एनर्जी इसमें स्टोर हुई इसके स्पेस में वो स्कैटर्ड है। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे पानी की ज़रूरत हो, हमने बकेट में पानी तो भरा लेकिन उसको फ्लोर पे गिरा दिया। अब वो जो वाटर है वो फ्लोर पे बिखरा हुआ है और अब हमारे लिए वो किसी काम का नहीं है। तो बिल्कुल ऐसे ही energy stored around the conductor is extended scattered in the space around the conductor. अगर तो अगर हमको उस एनर्जी को यूज करना है तो हमको उसको कुछ कुछ वैसे ही अरेंज करना पड़ेगा जैसे हम बकेट में पानी स्टोर करते हैं। यानी ये जो स्पेस में स्कैटर्ड एनर्जी है इसको किसी तरीके से हम एक स्मॉल रीजन में कन्फाइन कर लें तो हम उसको अपने किसी पर्पस के लिए यूज कर सकते हैं और उसके अरेंजमेंट का ही नाम है capacitor. तो हमने फिर से अपने आप को एक क्लियर पॉइंट दिया कि किसी कंडक्टर को चार्ज दो तो वो एनर्जी अपने चारों ओर की स्पेस में स्टोर कर लेता है, इसलिए उसे हम capacitor कह सकते हैं। और उसकी इस एनर्जी या चार्ज को स्टोर करने की कैपेसिटी को हम कहेंगे capacitance. अब capacitance को थोड़ा सा ध्यान से देखते हैं। As we give charge to a, capa-, uh, a conductor, not capacitor, we should, we should not use it till now, conductor, तो उसका पोटेंशियल बढ़ता है। जैसे जैसे चार्ज देते जाते हैं पोटेंशियल बढ़ता जाता है। तो potential of the conductor is directly proportional to charge given to it. अब अगर हम इस प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट को हटाते हैं और इक्वल साइन लगाते हैं तो हमें यहाँ एक कांस्टेंट दोनों साइड को बैलेंस करने के लिए लगाना पड़ेगा। उस कांस्टेंट को हमने कहा सी और इस कांस्टेंट को हमने नाम दिया capacitance ऑफ द कंडक्टर। क्यों कहा हमने इसे capacitance? ये बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है।
हमने इसको चार्ज दिया और हम इसको चार्ज देते चले गए। हमने कहा कि जितना ज़्यादा हम इसको चार्ज देंगे उतना इसके चारों ओर इलेक्ट्रिक फील्ड इस्टेब्लिश होगी, उतनी स्ट्रॉन्ग फील्ड, उतना ही ज़्यादा एनर्जी स्टोर हो जाएगी। लेकिन बच्चों, जितना चाहें उतना चार्ज हम इस कंडक्टर को दे नहीं सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर इसका पोटेंशियल बढ़ते बढ़ते 30 किलो वोल्ट पर सेंटीमीटर की इलेक्ट्रिक फील्ड चारों ओर इस्टेब्लिश कर दे, मतलब इसका वोल्टेज इतना बढ़ गया और इसके चारों ओर की इलेक्ट्रिक फील्ड इतनी स्ट्रांग हो गई कि ये अपने आसपास के एयर मॉलिक्यूल्स की न्यूट्रलिटी को डिस्टर्ब करने लगा। जो इलेक्ट्रॉन्स थे वो उस स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से फोर्स एक्सपीरियंस करके इसकी तरफ शिफ्ट होने लगे और एक लिमिट आई जबकि इलेक्ट्रिक फील्ड ने इतना फोर्स लगाया कि वो इलेक्ट्रॉन एयर मॉलिक्यूल्स छोड़कर इस कंडक्टर की ओर भागने लगे। तो ये जो चार्ज है ना, ये डिस्चार्ज होने लगता है। अगर ये पॉजिटिवली चार्ज था तो इलेक्ट्रॉन इस पर आएँगे और अगर ये निगेटिवली चार्ज होता तो इलेक्ट्रॉन इससे एयर में जाते, लेकिन चार्ज जो है वो डिस्चार्ज होने लगता है, इस कंडक्टर को छोड़कर बाहर जाने लगता है या इस कंडक्टर पर डिस्चार्जिंग एयर मॉलिक्यूल से शुरू हो जाती है क्योंकि एयर आयनाइज हो जाती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हम जितना मर्जी उतना चार्ज इस कंडक्टर को नहीं दे सकते। तो फिर इसका मतलब हुआ कि इसकी एक कैपेसिटी है कि ये कितना चार्ज सेफली होल्ड कर सकता है, इसलिए ये वर्ड आया capacitance. और इसको हमने कैसे डिफाइन किया? हमने कहा कि capacitance of a conductor is equal to charge it can safely hold per unit volt. मतलब कोई कंडक्टर कितना चार्ज होल्ड कर पाएगा ये इस पर डिपेंड करता है कि कितना चार्ज उसके पोटेंशियल को एक वोल्ट बढ़ाता है। ये डिसाइड करेगा कि अगर ज़्यादा चार्ज होल्ड करने के बाद उसका एक वोल्ट इंक्रीमेंट होता है वोल्टेज में तो वो ज़्यादा चार्ज होल्ड कर जाएगा और तब वो 30 किलो वोल्ट पर सेंटीमीटर की इलेक्ट्रिक फील्ड की लिमिट को पहुंचेगा और तब वो इलेक्ट्रॉन के या चार्जेस के डिस्चार्ज की प्रोसेस में इन्वॉल्व होगा। तो मतलब अगर ज़्यादा कैपेसिटी है, इसका मतलब ज़्यादा चार्ज होल्ड करने के बाद उसका वोल्टेज इतना बढ़ता है, उसके चारों ओर की फील्ड 30 किलो वोल्ट पर सेंटीमीटर की लिमिट को पहुंचती है और तब डिस्चार्जिंग का खतरा आता है। अगर कम कैपेसिटी होगी तो थोड़ा चार्ज डालने पर ही कंडक्टर अपने चारों ओर की फील्ड को, एयर को आयनाइज करने लगेगा और डिस्चार्ज शुरू हो जाएगा। तो ये जो कैपेसिटी है कंडक्टर की कि वो सेफली कितना चार्ज होल्ड कर सकता है, ये दो पॉइंट्स पर डिपेंड करती है, एक मटेरियल ऑफ कंडक्टर और दूसरा साइज ऑफ मटेरियल कंडक्टर।
यहाँ एक बात मैं और बता दूँ कि जब ये इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसमिशन शुरू होता है एयर मॉलिक्यूल से इस कंडक्टर की ओर या कंडक्टर से एयर मॉलिक्यूल्स की ओर, तो लाइट भी प्रोड्यूस होती है और इस पूरे प्रोसेस को या फिनोमिना को हम स्पेसिफिकली कोरोना डिस्चार्ज के नाम से जान, जानते हैं, ठीक है ना। कोरोना डिस्चार्ज आप देख सकते हो जहाँ हाई टेंशन वायर्स जाती है ना, जहाँ से लाइट डिस्ट्रीब्यूट होती है पूरी सिटी को, तो जो हाई टेंशन वायर्स जाती हैं वहाँ पे पोटेंशियल और उसके आसपास की फील्ड इतनी होती है कि अगर हम रात में ट्रैवल कर रहे हों तो हमें उस हाई टेंशन वायर के आसपास कोरोना डिस्चार्ज दिखेगा। तो capacitance क्या होता है? Capacity of a conductor to hold charge per unit volt. और capacitor क्या होता है? Capacitor is a device which stores energy in its field, और इसीलिए charged conductor is also that device which stores energy in its field and is called capacitor. Capacitor provides this energy instantaneously, तुरंत within the fraction of time ये huge amount of energy provide कर देता है, स्टोर्ड एनर्जी अपनी, when we need it. Example, अपने कैमरा में तुमने फ्लैश लाइट देखी है, वहाँ पर ये स्टोर्ड एनर्जी capacitor ही होता है जो अचानक से उस एनर्जी को रिलीज करता है within fraction of time. Fan में कंडेंसर खराब हो गया है तो फैन नहीं चल रहा है, जब हम स्विच ऑन करते हैं तो जो स्टार्टिंग में मोटर को स्टार्ट करने के लिए एक instant huge amount of energy की ज़रूरत होती है फैन को कि वो चलने लगे, वो कंडेंसर ही करता है। कंडेंसर मतलब capacitor ही वो रोल प्ले करता है और एनर्जी रिलीज करके फैन को स्टार्टिंग किक देता है चलने के लिए, ठीक। तो capacitor का हमारी ज़िंदगी में बहुत मेजर रोल है। हम अपने आसपास बहुत ज़्यादा जगहों पर कैपेसिटर्स यूज़ करते हैं। तो अब इस सिंपल कंडक्टर को स्फेरिकल कंडक्टर लिया क्योंकि वो सिमेट्रिकल कंडक्टर है, शेप उसका ऐसा है कि हम उसके साथ कैलकुलेशंस इजीली कर सकते हैं। तो एक आर रेडियस का कंडक्टर लिया हमने, उसको हमने चार्ज देना शुरू किया। चार्ज देना शुरू किया तो उसकी सरफेस पे जो पोटेंशियल डेवलप होने लगा वो अगर क्यू चार्ज दिया तो के क्यू बाई आर होगा। और तुम्हें याद है ना कि के की वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught. यहाँ ये मीडियम है, अगर इसके चारों ओर एयर है तो ये परमिटिविटी ऑफ एयर है, अगर कोई और मीडियम होता तो ये परमिटिविटी ऑफ that medium होती। तो के क्यू बाई आर उसकी पोटेंशियल हो जाएगी। अब अभी हमने देखा कि capacitance हमने डिफाइन किया है क्यू बाई वी से, तो क्यू बाई वी इस केस में क्या हो जाएगा, आर अपॉन के, और के क्या है one upon four pi epsilon naught. तो एक सिंपल स्फेरिकल कंडक्टर का भी capacitance हम कैलकुलेट कर सकते हैं Four pi epsilon naught R. और हम देख सकते हैं कि मीडियम और साइज capacitance को डिसाइड कर रहा है, ठीक। लेकिन अभी हमने देखा कि इसके चारों ओर जो एनर्जी स्टोर्ड है वो स्कैटर्ड है, है ना। जैसे पानी फर्श पे बिखरा हो तो हम उस पानी को यूज नहीं कर सकते। तो हम क्या चाहते हैं कि जो एनर्जी स्कैटर्ड है वो छोटे से रीजन में कन्फाइंड हो जाए। उसके लिए हमने एक अरेंजमेंट किया कि हमने दो मेटल कंडक्टर्स को अगल-बगल रख दिया। कैसे? एक मेटल कंडक्टर था, एक सिंपल प्लेट ली हमने और उसको क्यू चार्ज दिया और उसके बगल में एक दूसरी प्लेट रख दी और उसको माइनस क्यू चार्ज दिया। ये बड़ी स्ट्रेटेजिकली किया हमने। क्यू माइनस चार्ज दिया क्योंकि इससे हमको इसका capacitance बढ़ाने में मदद मिल रही थी। लेकिन एक कैपेसिट, एक कंडक्टर के बगल में दूसरा कंडक्टर अगर हमने रख दिया तो इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ से स्टार्ट हुई और यहाँ जाकर एंड अप हो गई, है ना। यही तो होगी ना इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस की अरेंजमेंट। देखो इस केस में तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो फील्ड जिसमें एनर्जी स्टोर हो रही थी उसको हमने फैले हुए स्पेस से समेट कर इन दोनों प्लेट्स के बीच में कन्फाइंड कर दिया। तो अब ये हमारा डिवाइस हो गया जिसमें एनर्जी बिल्कुल बकेट में पानी की तरह स्टोर है और जब हम चाहें वो हमको एनर्जी रिलीज कर सकता है। तो जब हमने दो कंडक्टर्स को एक दूसरे के बगल में रखा और बहुत ही कैलकुलेटिव तरीके से एक को प्लस क्यू और दूसरे को माइनस क्यू चार्ज दिया, तो ये जो अरेंजमेंट बना इसको हमने नाम दिया parallel plate capacitor. और अब हम देखेंगे कि भाई इसका capacitance कितना है, कैसे कैलकुलेट करेंगे। लेकिन ये जो डेरिवेशन है ये बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला डेरिवेशन है, तो हम इसको मार्क भी करेंगे। Very very important for your board exams. 2007 में ये क्वेश्चन एज इट इज ये डेरिवेशन आया था और 2020 में ये डेरिवेशन आया था जब इसके बीच डाई इलेक्ट्रिक फिल किया गया था। तो सबसे पहले हम एयर बीच में रहते हुए इसके capacitance को डिराइव करते हैं। तो देखो, जब हमने इसको पॉजिटिव चार्ज और इसको निगेटिव चार्ज दिया और इनको आसपास बहुत पास में रख दिया, तो क्या हुआ कि ये पॉजिटिव चार्ज इसके इनर सरफेस पर कन्फाइंड हो गया because of attraction of this negative charge, और ये निगेटिव चार्ज इस प्लेट की इनर सरफेस पर कन्फाइंड हो गया because of attraction of this positive charge. तो पहली पॉइंट हमें क्या ध्यान रखनी है कि कंडक्टर होने के बाद भी जो चार्ज है ये दोनों तरफ प्लेट पे डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, ये सिर्फ इनर सरफेस पर दोनों प्लेट्स के कन्फाइंड है, ठीक। तो ये शीट ऑफ चार्ज है।
अगर शीट ऑफ चार्ज हो तो उसका जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो sigma upon two epsilon naught होता है, जबकि अगर दोनों तरफ चार्ज इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो रहा हो तब उसकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट होती है। तो यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि इसकी वजह से electric field sigma upon two epsilon naught होगी और इसकी वजह से भी इलेक्ट्रिक फील्ड किसी पॉइंट पर यहाँ पर sigma upon two epsilon naught होगी। तो अब जब कभी भी हम किसी भी अरेंजमेंट का capacitance कैलकुलेट करेंगे तो बेटा एक स्टेप ध्यान रखना है कि हमको V चाहिए। V का जो भी एक्सप्रेशन आएगा उसमें Q होगा और कुछ और क्वांटिटीज होंगी, तो फिर हम Q अपॉन V निकाल लेंगे और जो एक्सप्रेशन यहाँ पर बचेगा वही capacitance का एक्सप्रेशन हो जाएगा। और V निकालने के लिए हम E कैलकुलेट करेंगे क्योंकि E होता है V upon distance, potential difference per unit change in distance. तो E निकालेंगे, फिर V निकालेंगे और फिर Q अपॉन V निकालेंगे, ठीक है ना। तो देखो हमने इन दोनों प्लेट्स के बीच में एक पॉइंट लिया और दूसरा पॉइंट हमने नोट किया कि ये ना सिर्फ इनर सरफेस पे चार्जेस कन्फाइंड है बल्कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो यहाँ पर प्रोड्यूस हो रही है वो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, पैरेलल लाइंस ऑफ फोर्सेस हैं। तो अगर किसी पॉइंट पर हम इलेक्ट्रिक फील्ड देखें तो इलेक्ट्रिक फील्ड पॉजिटिव चार्ज की वजह से अवे फ्रॉम द प्लेट होगी और निगेटिव चार्ज की वजह से टूवर्ड्स द प्लेट होगी, तो दोनों फील्ड्स एक ही डायरेक्शन में हो जाएंगी। तो P पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो प्लस क्यू और माइनस क्यू की वजह से जो फील्ड है उनका सम हो जाएगा। जब सम करेंगे तो sigma upon two epsilon naught plus sigma upon two epsilon naught, that is sigma upon epsilon naught. लेकिन सिग्मा क्या है? जो चार्ज इसको हमने दिया डिवाइडेड बाई इस प्लेट का एरिया, ये दोनों आइडेंटिकल प्लेट्स हैं, तो सिग्मा की जगह हम रख देंगे क्यू बाई ए, तो Q by epsilon naught A हो जाएगा P पर इलेक्ट्रिक फील्ड। अब अगर इन दोनों प्लेट्स के बीच की डिस्टेंस d है तो पोटेंशियल डिफरेंस कैसे निकलेगा? Electric field, uniform electric field into this distance d is potential difference between these two plates. तो अब हम पोटेंशियल डिफरेंस का एक्सप्रेशन लिख लें।
पोटेंशियल डिफरेंस ई की जगह पर रख देंगे V upon D, ठीक। तो V upon D is Q upon epsilon naught A, तो Q upon V हो गया, एप्सिलॉन not ए इधर आ गया, epsilon naught A upon D, तो capacitance हो गया epsilon naught A upon D. तो एक तो ये फॉर्मूला ही इम्पोर्टेंट है, और उसके बाद इस पर पूछने, पूछे जाने वाले बहुत सारे रीजनिंग वाले क्वेश्चंस, तो इसको हमें ढंग से समझना होगा। Capacitance is epsilon naught A upon D. इसमें एप्सिलॉन नॉट क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? मीडियम बिटवीन द प्लेट्स। अगर वो एयर है तो एप्सिलॉन नॉट, और अगर वो कोई और मीडियम होता तो epsilon naught of that medium हो जाता। तो capacitance of parallel plate capacitor किन फैक्टर्स पर डिपेंड करता है? Medium between the plates, area of the plate and distance between the two plates. तो अगर कोई हमसे पूछे कि parallel plate capacitor की capacitance को इंक्रीज करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, तो हम समअप करेंगे कि to increase capacitance of parallel plate capacitor, area of the plate should be increased. लेकिन हमें पता है कि आप capacitor के साइज को एक लिमिट तक ही बढ़ा सकते हो, कितना बढ़ा दोगे। दूसरा काम क्या कर सकते हैं? Distance between plates is decreased. हाँ, ये हम करते हैं, हम उनके बीच के डिस्टेंस को बहुत कम रखते हैं। तीसरा काम बड़ा इंटरेस्टिंग है, we can fill the space between the plates with help of a, a dielectric, a poor conductor. ये capacitance को बहुत आराम से इंक्रीज करता है। तो ये तीन काम करने से हम capacitance को इंक्रीज कर सकते हैं। अब अगर हम डाई इलेक्ट्रिक को उनकी प्लेट्स के बीच में फिल करें तो एक नहीं कई फायदे होते हैं। लेकिन मैथमेटिकली इस एक्सप्रेशन में क्या चेंज आ जाएगा कि एप्सिलॉन नॉट जो कि एयर की परमिटिविटी है वो मीडियम की परमिटिविटी से रिप्लेस हो जाएगी, और मीडियम की परमिटिविटी को कहते हैं हम एप्सिलॉन नॉट के, जहाँ के है डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट। हम चैप्टर वन में डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट पढ़ के आ रहे हैं। Dielectric constant is relative permittivity. अब जो मीडियम की परमिटिविटी है वो फ्री स्पेस की परमिटिविटी से हमेशा ज़्यादा होती है, और इसलिए जो रिलेटिव परमिटिविटी है वो एक से हमेशा बड़ी होती है। और मेटल की जो रिलेटिव परमिटिविटी है वो तो इनफाइनाइट होती है, है ना, और एयर की रिलेटिव परमिटिविटी जो है वो वन होती है। तो ये बातें हमें याद भी रखनी है। तो अगर आप डाइइलेक्ट्रिक फिल कर दोगे तो जो capacitance है वो क्या हो जाएगा, epsilon naught M instead of epsilon naught, epsilon of medium, permittivity of medium A upon D.
तो इसका जो फैमिलियर फॉर्म है वो इनफैक्ट होता है epsilon naught K A upon D. तो अगर आप उसे डाई इलेक्ट्रिक से फिल कर देंगे तो क्योंकि के हमेशा एक से बड़ा होता है तो capacitance of capacitor will increase. तो capacitance क्या होता है? Charge per unit volume, potential. Capacity of a conductor to hold charge per unit potential difference is called capacitance of that conductor. Capacitor क्या होता है? Capacitor is a device which stores energy in between its plates and releases it instantaneously whenever required. Capacitance का फॉर्मूला क्या होता है? It is epsilon naught K A upon D. जहां अगर एयर हो तो के की वैल्यू वन रख दोगे और कोई और मीडियम हो तो के की वैल्यू उस मीडियम का डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट हो जाएगा। फैक्टर्स जो capacitance को अफेक्ट करते हैं, area of plates, distance between the plates और medium filled between the plates. ये सारे वो क्वेश्चंस हो गए जो बोर्ड के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हैं। Now unit of capacitance is farad और coulomb per unit per volt. One farad is capacitance of a capacitor when one coulomb charge is stored is given to the capacitor and it increases potential of that capacitor by 1 volt. Farad is very large capacitance, so you will never find farad as the unit in numericals. Practically, we use nanofarad, picofarad or microfarad as the unit of capacitance. एक सवाल करते हैं लास्ट में, if plate of parallel plate capacitor are brought closer, what will happen to capacitance of the parallel plate capacitor and what will happen to potential difference of the capacitor? तो देखो capacitor का जो दोनों capacitance के जो दोनों फॉर्मूले हैं वो लिख लो सामने, ठीक। अब उन्होंने कहा कि अगर प्लेट्स को पास में ले आए, इसका मतलब डी को डिक्रीज कर दिया। अगर डी को डिक्रीज कर दिया तो capacitance of the capacitor will increase. तो हम शॉर्ट में लिख सकते हैं, if distance between the plates is decrease then capacitance will increase. Capacitance increase करेगा तो अब इस फॉर्मूले पर आओ, क्यू तो बदला नहीं, सी बढ़ गया, तो वी का क्या होगा? V is Q by C. तो अगर क्यू बदला नहीं और सी बढ़ गया तो वी क्या हो जाएगा? V will decrease. तो इन दोनों की हेल्प से आप इन इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं और ये भी बोर्ड के लिए बहुत प्रोबेबल क्वेश्चन है।
तो अब हम लोग आज का क्लास यहीं ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग capacitor प्लेट्स के बीच एक डाइलेक्ट्रिक फिल करेंगे और देखेंगे कि capacitor पर क्या असर पड़ता है, capacitance पर, पोटेंशियल डिफरेंस पर, electric field between the plates, उन पर क्या असर पड़ता है।